होां हलो फ्रेंड्सस वेलकम बेक आइऐ यूट्वम चैनलर फ्रेंड्स की बढ़े लगी होती थी युद्यरे वाँ द्रॉवन्वाटब जब मई उन्में लागी हूँ वे होती है испर बड़ी माल्दवम जयकि बहुंपट सब्सक्राइब करते हैं तो मैंने इस वीडियो में आपको टोटली जो लाइड विलिंग करती है एर मतलब वन टाइम करती है तो उसका क्या फॉल्ड होता है अगर आपको यह पता होगा तो आप फॉल्ड को बहुत इसली तरीकी से ट्रेस कर सकते हैं और अपनी परिशानी जल से जल हल कर सकते हैं तो आपको करना विडियो को पूरा वाच करना जिससे कि जो भी मैं आपको इनफोर्मेशन दो वह अच्छे से आपको समझ आ जाए तो टाइम बीडियो करते हैं स्टार्ट एल्जी इनिवेटर मोडल टेकनोलोजी में सिंगल डोर रेफ्रीजेटर होते ह अगर लाइट वन टाइम बिलिंग करती एक तो आपने ओन किया पावर सप्लाई दी और उसके बाद एक बार मतलब बिलिंग करकी वह आफ हो जाएगी फिर उसकी जो टैम हो इस कंडिशन में फिर आपका ओन होगा ठीक है उसके बाद भी अगर यह मतलब को सेकेंड के बाद लाइट फिर वन टाइम में लेगरी तो इस कंडिशन में आपको चेक और के लिए उसके काई कोई कंपोनेंट तो नहीं से लिए है और मैं आपको एडवाईस और देढू आप किसी वह कश्टुमर के घर जाते हो इससे पहले आपको एक चीज को अपने पास रखने चाहिए जो PCV कार्ड होता है इसको आपको एक साथ में रखना चैनिटी कि यह क्या होता है यह आप टेस्टिंग के दौरान चेक कर सकते हैं कि PCV अपने पास हो इसको लगा के चेक आज ऐसे कर सकते हो दिक्कत वाली बात नहीं उसको आप लगा कर चक्ते और वो भी काम कर जाता अगर Samsung का आप पास available है तो इसको भी यूज़ कर सकते हो अगर double door refrigerator में यही मतलब one जो PCV लगी है और वहां पे क्या है यह one time billing करती है तो इस condition में आपका जो PCV double door refrigerator होगा वहां पे क्या है communication जो होता है जो feedback मिलता है ठीक है उसमें क्या होता है double door refrigerator में double PCV होती है तो वहां पे आपको communication को check out कर लेना हो सकता है वायर कट हो या फिर आपके अगर communication proper है वायर भी ठीक है तो इस condition में आपके बोल्टिस अपड़ून हो या फिर कोई component खराब हो जाता है तब यह दिक्कत आ दी तो आपको step by step यह सारी चीशे कर लेना है और आपकी problem solve हो जाएगी अदरवाज यह सब कुछ ठीक है तो आपकी PCV fault है अगर टू टाइम लाइट विलिंग करती है आपने PCV on की उसके बाद मतलब supply दी उसमें फिर और लाइट विलिंग करी उसके बाद कुछ टेम के बाद क्या है दो सेकंड या तीन सेकंड के बार टू टाइम लाइट विलिंग करती है तो इस condition में आपका जो PCV कार्ड है पहा करना है आपका जो रेफ्रिजेटर है उसमें आपको चेक ओट करना है कि कहीं से ग्यास सो लेक नहीं अगर क्यास लीक होती है तो इस condition में क्या होता है आपका compressor कुछ दिर चलेगा वो फिर बंद हो जाएगा इन्मेटर मोटल चाहे वो आपका एयर कंडिशन हो या फिर रेफ पन्च नहीं होना चाहिए इस कंडिसन में भी आपका जो इन्मेटर मोटल में जो एक काड़ लगा होता है वहाँ पे पी इसींडी में टूट करेंगा करेंगा तो आपको चोक को हुँ चैक कर लें अगया कुछ ठीक है उसके बाद आप क्या करें अगर आपको चोख पाइप काई काट के इस कंडियी से कर सकते हैं तो हिसके बाद यह सारा कुछ ठीक है आपने सब कुछ CNET उसके बाद भी आपको कंडियी सर को चैक आप करना है इस कंडियी सं बेसा कंप्रेस्टर इक वर्ली निकलता एक एसा हुआ है इसी वज़े से तो आपको जो कंप्रेसर को भी डारिक्ट चेकड़ करना पीसी वी की मदस्टी के निएग पीसी भी अमेशा रखें आप साथ में और एक चीज का ध्यान रखें कि कंप्रेसर भी आप इन्वेटर मॉडल का एक साथ में रखे तीक इससे क्या है प्रॉपर तरीके से टेस्टिंग हो जागी फिलाल वैसे तो हम करी लेते हैं तेस्टिंग मगर यह दोनुच चीज़ें होती है पीसी वी और कंप्रेसर तो बहुत आसानी हो जाती है टेस्टिंग करने हैं तो आप इस तरीके से चेकड में अगर टाइम लाइट कर दीए तो इस कंडिशन में आपको सबसे पहले चेकड करना है आपका जो कंप्रेसर वह चाञ पर हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है थक Samsung company क्या करती है कि over load उसमें उपरी लगा के दे देती है ठीक है और बाग की LG company क्या होती है इसमें over load goal वाला लगा होता है तो goal overload होता है जो OLP हम जैसे बोलते है ठीक है तो वहां पिए तो आपका मतलब खराब नहीं है अगर OLP जैसे की बोल्ट इस अब दाउन बहुत ज्यादा होते इस कंडीसर में कहता है ओल पी वहां पे हीट अप होता है और फिर बहुत जल्दी हीट हो जाता कि उसके अंदर की स्प्रिंग होता है श्रींग होता है फिर वह कमांड देता है bethp प्रिटे कंप्रिसर होता है वह आपका कॉट अ हो जाता है तो आपको कर लेना है कोईटिनिटी की रेंज पर मीटर को सैट करें उसके बाद आप चैक आउट कर सकते हैं कि वहाँ पर क्वांटिनिटी की अलारम मतलब वज़रा यह नहीं वज़रा अगर अलारम पर सौंड नहीं आ रहा है इस कंडिशन में आपका ओल्पी खर कर लेना आपको च्रीशन की वेंडिनिक तो सोट नहीं और आप इस तरीके से चैक ओट कर सकते हैं आपकी प्रोलम हो सकती है फ्रेंड्स एक मैंने सेमसेंग डवल्डो रेफ्रिजेटर की एक वीडियो अपलोड करिए जिसका मैं डिस्क्रिप्सिन में लिंक दे देंगा वहां पर क्या है को टैम लाइड विलिंग करती है इस कंडिशन में आपका जो कंप्रेसर होगा वह आपकी कंप्रेसर को चेक ओड करना है कि वहां तक सप्लाई परोपर तरीकी से पहुंच रही है फिर वहां पर वायर तो कट नहीं है ठीक है यह चीज आपको स्टेप बैस्टेप चेक ओड कर या फिर नहीं कर रही है इस कंडिशन में आपको स्टेप बैस्टेप ऐसी सारा को चेक कर लेना जैसे कि मैंने आपको डेटेल से बता है अगर आपको इनवेटर मोटर लेफरी जट के जो कंप्रेसर होगा तो आप वीडियो लिश्ट में जाकर उसको देख सकते हैं वहां प बेंटर्म टेक्लोरजी में अगर ओलाइट विर इस कटीशन में क्या होगा इस कंडीशन में यह घॉता कि PCV फॉल्ट नहीं होती है अपकी मतलब की बेछिट तो पिलस आपका compressor जो है वो मतलब हैंग हो रहा है मतलब स्टार्ट होगा फिर रोग गया तो इस condition में आपका जो पिश्टन होगा वो जाम हो जाता है या फिर आपका जो रूटर होता है वो प्रोपर तरीकी से नहीं घूम पाता है तब यह दिक्कत आती है तो आपको किया ने सब है बेस्ट है यह सारी चीज़ चेक ओट करना है आपकी जो प्रॉब्लम हो सौल हो जाएगी जो लाइड विलिंग 5 ताइम करती है वो आपकी प्रॉब्लम सौल हो जाएगी आप इस तरीके से चेक ओट कर सकते हैं ल्जी इन्मेटर मोटल रेफ्रिजेटर में जो डवल डॉ प्रॉब्लम सौल हो जाएगी तो आपका जो रेफ्रिजेटर है उसमें से ग्यास लीक नहीं होना चाहिए इस कनडियों में अगर गैस लीक होगी तो जो कम प्रिज्टर हो गांड कुछ देर चलेगा उदेर नहीं चलेगा तो आपको घैस को भी चेक ओट कर लेना कि आपकी गैस जो रेफ्रिजेटर उसमें कहीं लीक तो नहीं या वीर फिर गैस कहीं से मतलब चोग होगी तब यह दिक्कत आगी प्लेस आपका अगर पाइफ कहीं से पंज होगा तब यह दिक्कत आगी अदर्वाइज यह सब कुछ ठीक एपस के बाद भी आपको जो पीसीव है पीसीव को चेक आउट को लेना चाहिए कि पीसीव आपकी पर तरीके से बॉर्क कर रही है या नहीं कर रही समाहत्तक सप्लाइः और कर रही हा और फिर नहीं कर रही है तो आपको इस टैप-बस्टेप यह चीज चेक आउट कर लेना हैं गर करते हैं आए ब här बैसे मतलब मुस्ट ली ये फॉल्ड जो मैंने बताया था यह आते हैं बनना एक इसमें माईक्रू कंट्रोलर चिप लगी होती है यह फॉल्ड हो जाती है तब यह फॉल्ड आता है तो आपको यह जाए चेक आपकी प्रोब्लम problem solve Votja और आपको एक चीज और हिखना है कि अब जब चेक करने के तो इसमेन क्यों होगा दो कर लेना चाहिए कि वहां पर communication जो है वहां पर वायर कहीं से कट तो नहीं गया या फिर आपका जो component है कहीं से खराब तो नहीं होगा है तो यह चाहिए चीज इस टेप बेश्टेप चेकोड कर लेना चाहिए आपको करती है को सेगेंड के बाद सेवन टाइम लाइट विलिंग करती है तो इस कंडिशन में आपका जो पीसीव पीसीव का आई पीम होता है वह फॉल्टी है इस वजह से आपकी पीसीव रिपेरवल नहीं होगी आपको सीधा रिप्लेस करना पड़ेगी ठीक है तो आपको यह ची में तो आपकी जो पीसीव वह सीधा रिप्लेस होगी क्योंकि यह रिपेरवल है नहीं बहुत जादा महेंगा बढ़ता है इस वजह से तो ज्यादा अच्छा है कि आप पीसीव को ही चेंज कर दें लजी इनिवेटर मोटल रेफरिजेटर में अगर एट टाइम बिलिंग कर होती है तो आपका जो इसमें वी क्या है पीज़िवी फाल्ड होति है पीसीवी का आइप एम होता है वोग्साइफ थंपनी तो इस कंडिजिवी रिप्लेस करना पड़ेगा तो फ्रेंट्स वीडिइयो कैसी लगए अगर वीडिज़ अच्छी लगी वीडिए डी याइप क